हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हमारी टीम मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं के ट्वेल्व यानी कि किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की क्लासेस के बच्चों के लिए CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम वालों के लिए free of cost high quality educational videos, जो कि हर सब्जेक्ट को डिटेल में पढ़ने के बहुत काम आते हैं और बढ़िया तरीके से आप पढ़ाई करो। हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी हमारे साथ पढ़ सकते हैं for class six to twelve Hindi medium, UP board, MP board, Bihar board, अपना Rajasthan board, Delhi board, even CBSE board Hindi medium भी हम सारी क्लासेस को पढ़ाते हैं सिक्स टू ट्वेल्व हिंदी मीडियम हमारे हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Magnet Brains हिंदी मीडियम। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर विजिट करो। आपके लिए क्लास सिक्स से class twelve all subjects of Hindi medium and English medium की डिटेल्ड नोट्स हमारे पास पीडीएफ फॉर्मेट में ई नोट्स के फॉर्म में अवेलेबल है। बढ़िया पढ़ाई करो। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर। आज के सेशन में बेटा अपन कंटिन्यू करेंगे complex number of class 11 chapter number 4, उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट 6 7 8 9 10 नेक्स्ट 5 क्वेश्चंस। ठीक है, तो ये रहा बेटा हमारा पहला क्वेश्चन। अगर आपने शुरू के 5 क्वेश्चंस के अच्छे से डिटेल में सॉल्यूशंस नहीं देखे, प्रैक्टिस नहीं किए, तो देख लो बेटा प्रीवियस वीडियो I guess 40 या 42 या 45 मिनट्स का है, देख लो, बहुत उपयोगी है, बहुत यूजफुल है, आपके बहुत काम आएगा। चलो शुरू करते हैं, बढ़िया वाला 5 क्वेश्चन समझेंगे, अच्छे से डिटेल में समझेंगे। ठीक है, चलो देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। If a is equal to this, find the value of this. खतरनाक क्वेश्चन है, बवाल क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा, बड़ा क्वेश्चन है। सबसे पहली बात है बड़ा क्वेश्चन है। हमें वैल्यू निकालनी है sir 1 plus a upon one minus a, ठीक है, 1 plus a upon one minus a, ठीक है, इसकी वैल्यू निकालनी है। हमें ए की वैल्यू दी गई है, जरा रख के देखो। ठीक है सर, रख के देखते हैं ए की वैल्यू क्या दी गई है सर। हमें ए की वैल्यू दी गई है 1 प्लस ए की वैल्यू दी है कॉस थीटा, ठीक है, कॉस थीटा, ठीक है, plus i sine theta, plus i sine theta, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, upon one minus a, one minus, अब ए की वैल्यू हमें कॉस थीटा और साइन आई साइन थीटा थी, ये माइनस का ए है तो माइनस का माइनस का दोनों माइनस के हो जाएंगे, माइनस कॉस थीटा, ठीक है, माइनस कॉस थीटा, ठीक है। अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर अपन चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, one minus a, minus a की वैल्यू लिख देते हैं cos theta plus i sine theta, ठीक है, ठीक है। एक काम करते हैं अपन, क्या सर, ध्यान से सुनना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है जी सर। अपन यहां एक काम ये करते हैं कि अपन ऊपर अभी रैशनलाइजिंग के अलावा कुछ भी अपन के पास है नहीं है, कुछ भी नहीं कर सकते विदाउट रैशनलाइजिंग, मतलब रैशनलाइजिंग वाला है सिस्टम। देखो ऊपर अपने पास है 1, इसको मान लेते हैं x, क्या मान लेते हैं x, ठीक है सर, प्लस प्लस, ठीक है, एक्स प्लस, ठीक है सर। अब सुनते जाना, देखो बात क्या है, मैं तुमको एक बात बताता हूं, इंपॉर्टेंट बात, ध्यान से सुनो। जो गलती करेंगे ना बच्चे, पहले मैं वो गलत वाला पार्ट बताता हूं, गलत वाला हिस्सा बताता हूं। और cos theta plus i sine theta plus i sine theta, देखना गलत वाला थोड़ा सा लेंथी जाएगा ये क्वेश्चन, पर मैं चाहता हूं कि तुम गलत वाला पार्ट देखो जो गलती यहां करेंगे बच्चे, ठीक है। अपॉन यहां पर मैंने वन को वन लिख लिया, ठीक है sir, minus cos theta plus i sine theta. अब यहां रैशनलाइज बच्चे कैसे करेंगे सुनो, बच्चे कहेंगे सर ये x minus Y, हम एक काम करते हैं, बच्चों की बात बता रहा हूं, बच्चे बोलते हैं क्या, वो कहेंगे सर हम एक काम करते हैं, क्या सर हम इसका उल्टा वन प्लस this इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। चलो अच्छा करके देखते हैं होता क्या है, ठीक है, डन। चलो करके देखते हैं। वन प्लस, ठीक है, वन प्लस यहां लिखते हैं one plus cos theta plus i sine theta, cos theta plus i sine theta. हमारा मकसद पता क्या होता है, हम क्यों रैशनलाइजिंग वाला ये सिस्टम क्यों अपनाते, हम इसलिए अपनाते ताकि आई को खत्म कर सकें। हम आई को खत्म करना चाहते हैं, आई बोले तो आयोटा नीचे से, हम नीचे डिनोमिनेटर से आई को खत्म करना चाहते हैं। ये चीज ऊपर भी लिख दो बेटा, ठीक है। तो यहां वन लिखा plus cos theta plus i sine theta, sir i sine theta, done है, बिल्कुल डन है सर। आगे देखते हैं, इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब ये है one plus something, one plus something, यार ये तो सेम सेम हो गया, सही बात है। तो अब क्या किया जाएगा, यहां लिखा जाएगा ऊपर वन प्लस वन प्लस, ध्यान से सुनना बेटा, one plus cos theta plus i sine theta का whole square, cos theta plus i sine theta का होल स्क्वायर, इसका होल स्क्वायर, ठीक है, यहां होल स्क्वायर, और नीचे बनेगा a square minus b square, क्योंकि नीचे तो रैशनलाइज करा इसलिए जाता है। तो ए स्क्वायर का मतलब है one square minus b square, b square का मतलब है ये बेटा cos theta plus i sine theta का स्क्वायर। देखो इससे हो तो जाएगा क्वेश्चन, लेकिन बहुत लेंदी चला जाएगा, बहुत लेंदी, अच्छा खासा लंबा चौड़ा चला जाएगा, ठीक है। चलो करते हैं यार, देखते हैं कहां तक पहुंचता है, ठीक है। थोड़ा टाइम दस मिनट बारह मिनट थोड़ा सा लगेगा, लेकिन देखते हैं। अब ये हो गया x plus y का होल स्क्वायर, सॉल्व करो तो सर ये होगा a square plus b square, ये b है बेटा, cos theta plus i sine theta, a square plus b square plus है ना, तो plus two a b, x plus y का होल स्क्वायर, तो प्लस टू इंटू ए, ए का मतलब है वन इंटू बी, बी का मतलब है ये पूरा cos theta plus i sine theta, cos theta plus i sine theta, bracket close, ठीक है, अपॉन नीचे क्या है बेटा, नीचे वन का स्क्वायर वन है, ठीक है सर, वन का स्क्वायर वन है, माइनस, ठीक है, cos theta plus i sine theta का होल स्क्वायर अंदर ही खोल दो, तो ये हो जाएगा cos square theta plus i square sine square theta, i square sine square theta, ठीक है, है ना, I a square plus b square plus two a b plus two cos theta i sine theta, two i sine theta cos theta, ठीक है, ये आया। अब तुम देख सकते हो कितना लंबा चौड़ा जा रहा है, अभी कहीं भी इसकी खबर नहीं है कि ये कहां खत्म होगा, कहां शुरू होगा, अभी कुछ भी अता पता नहीं है अपन को, बस चले जा रहे हैं अपन, चले जा रहे हैं और चले ही जा रहे हैं, ठीक है। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे देखते हैं, सुनते जाना, बिल्कुल प्रॉपरली तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है सर। अब सुनो क्या सर, यहां वन का स्क्वायर वन, ठीक है सर, प्लस, ठीक है sir, cos theta plus i sine theta का होल स्क्वायर यही आएगा, देखो कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है sir, plus i square sine square theta, ठीक है sir, plus two into cos into i sine theta, two into i into sine theta cos theta, sine theta cos theta, done. Yes sir, two का मल्टीप्लाई अंदर कर देते हैं तो प्लस का टू कॉस थीटा, ठीक है, टू का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे प्लस का two i sine theta, done, upon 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 upon, ठीक है सर, अपॉन, अरे भाई बड़ा गंदा अपॉन लगा, ठीक है, ठीक है, अपॉन वन माइनस, देखना वन माइनस का सिंबल खुलेगा तो माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है सर, है ना। और सुनना मेरी बात सुनना, ये माइनस का साइन स्क्वायर थीटा है, कैसे है मैं बताता हूं, ये प्लस का है, ठीक है, ये माइनस का वन देगा, ये ये माइनस का वन देगा, हाँ सर, तो ये बेसिकली माइनस का साइन स्क्वायर थीटा है, ये पूरा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा है, जो माइनस से मिलके प्लस का साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस का साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर है? हाँ सर, है ना। और ये प्लस का टू आई है तो इसको माइनस का two i sine theta cos theta, done है? हाँ सर बिल्कुल डन है। अब क्या किया जाए सर, अब क्या कर सकते हैं? अब यहां पर भी एक काम करो, आई स्क्वायर है तो ये क्या होगा, minus one minus sine square theta हो जाएगा, है ना। इसको लिख देते हैं बेटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है, माइनस का साइन स्क्वायर थीटा। इतनी बात क्लियर है? हंड्रेड परसेंट क्लियर है सर। अब खेल जो होगा ना वो वन करेगा, मेन गेम जो है ना वो वन करने वाला है। कैसे बताता हूं, देखो यहां वन की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए बेटा, वन की वैल्यू अपन को जो रखनी है वो है sine square theta plus cos square theta. जी हां, यहां वन की वैल्यू हम रखेंगे वन की जगह sine square theta plus cos square theta, sine square theta plus cos square theta, ठीक है, डन सर। प्लस लगाना था मैंने मल्टीप्लाई लगा दिया, ठीक है, डन। इसको हटाओ, ठीक है, यहां प्लस लिखते हैं, ठीक है। अब प्लस का cos square theta as it is, plus का कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, माइनस का sine square theta as it is. बेटा मेरे पास स्पेस कम है, है ना, तो प्लस का टू आई, प्लस का two i sine theta cos theta, sine theta cos theta, ठीक है, साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक है सर। उसके बाद है बेटा प्लस का टू कॉस थीटा, प्लस का two i sine theta, plus का टू कॉस थीटा, ठीक है, देन वी हैव प्लस का two i sine theta, two i sine theta, ठीक है, ये है। अब ऊपर ये भी न्यूमरेटर लिखा अपन ने, न्यूमरेटर काटा पीटी करो, जैसे साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा कट गया है ना, इट इज गॉन, ठीक है। तो ऊपर बचा क्या, ऊपर बचा साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर गया, मैं इरेज कर दूं, हाँ सर, क्योंकि मुझे स्पेस की कमी है, तो यहां से मैंने इसको इरेज किया और यहां से इसको इरेज किया। अब बचा क्या, cos square theta plus cos square theta, two cos square theta, तो इसको हटा के टू कॉस स्क्वायर थीटा लिख देते हैं, ठीक है, इसको हटा के लिख देते हैं टू कॉस स्क्वायर थीटा। तो सर साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर कट गया, टू कॉस स्क्वायर थीटा आया है ना, प्लस कर दिया। बाकी सर, बाकी ये पूरा का पूरा वैसे का वैसा ही अपन लिख देंगे जैसा यहां लिखा है, plus two sine theta cos theta, ठीक है, और ये भी लिख देंगे सर उसके आगे, ठीक है, इसको थोड़ा सा पीछे लिखते हैं, ठीक है, अब, अब इसको लिखते हैं अपन, ठीक है, ये लिख दिया, डन, यस सर। अब नीचे का देख रहे देखो नीचे भी अपन को वन की जगह sine square plus cos square लिखना है, तो नीचे की भी डिनोमिनेटर को भी ऐसे ही सॉल्व करते हैं, sine square theta plus cos square theta, देखेंगे क्या आएगा, ठीक है, डन सर। फिर उसके बाद माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा है, ठीक है, प्लस का साइन स्क्वायर थीटा है, ठीक है, प्लस का साइन स्क्वायर थीटा लिखा, ठीक है। फिर हमारे पास है माइनस का टू आई, माइनस का two i sine theta cos theta, minus का two i sine theta dot cos theta, ठीक है, two into i into sine theta into cos theta, काटा पीटी करेंगे बेटा, तो यहां आप देखो कॉस थीटा से कॉस थीटा कट जाएगा, sine theta sine square theta two sine square theta, कितना आया दोस्त, टू साइन स्क्वायर थीटा आया। तो जल्दी से अपन लिखेंगे बेटा, ध्यान से सुन लो, टू साइन स्क्वायर थीटा लिखेंगे नीचे, ठीक है, टू साइन स्क्वायर थीटा लिखा, ठीक है, और माइनस का, माइनस का two i sine theta cos theta, minus का two i sine theta cos theta, ये लिखा, यस सर। और बीच में अपॉन लगा दो भैया, अपॉन लगाना बड़ा जरूरी है, तो ये अपॉन लगा दिया, इतनी बात क्लियर है, यस सर। अब ये आ गया, इसको तसल्ली से सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे बेटा, तसल्ली से। कैसे, देखो बताता हूं, सुनते हैं ना। ये एक दो तीन चार, चार चीजें अपने पास, ठीक है सर, बिल्कुल सही बात है। कॉमन कॉमन लेंगे अपन, ठीक है। अब देखो अगर इन दोनों से कॉमन ले लिया तो टू कॉस थीटा कॉमन आएगा, सही बात है सर। इन दोनों से अगर कॉमन ले लिया, इससे देखो, इससे और इससे अगर आपने कॉमन ले लिया तो क्या आएगा, टू और कॉस थीटा, सही बात है। तो अपन लिखते हैं टू कॉस थीटा कॉमन, ठीक है। बचा क्या ब्रैकेट में, यहां से टू गया, यहां से एक कॉस थीटा गया तो कॉस थीटा बचेगा, ठीक है सर, कॉस थीटा बचा, प्लस टू गया और कॉस थीटा गया तो आई साइन थीटा बचेगा, आई साइन थीटा। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, पक्की बात है, श्योर बिल्कुल पक्की बात है सर। ध्यान से सुनना, सुनते जाना जी सर। ये आया ब्रैकेट क्लोज। अब इतने पार्ट और इतने पार्ट में से कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा टू के अलावा, तो टू ही कॉमन आ रहा, तो टू कॉमन ले लेते हैं, प्लस का टू कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में क्या बचा कॉस थीटा और यहां आई साइन थीटा, ठीक है सर, कॉस थीटा और प्लस का आई साइन थीटा। इतनी बात क्लियर हुई? हाँ सर बिल्कुल क्लियर हुई, कोई समस्या नहीं है। अपॉन, अपॉन, ठीक है, अपॉन लगाया भैया, two sine square theta minus two i sine theta, ये क्या है सर, क्या कॉमन लेना पड़ेगा, सुनते जाओ। Two sine theta, two sine theta अपन ने कॉमन लिया, टू साइन थीटा अपन ने कॉमन ले लिया सर, ठीक है, ब्रैकेट, यहां से बचा साइन थीटा, ठीक है, साइन थीटा बचा सर, और यहां से बचा माइनस का आई कॉस थीटा, माइनस का आई कॉस थीटा। क्लियर है? हाँ सर। अब देखो कट क्या रहा है, टू से टू कट जाएगा, ठीक है सर, है ना। अरे अभी नहीं कटेगा, अभी तो ऊपर भी कॉमन आना है, अभी ऊपर और कॉमन आएगा, ठीक है सर। देखो अब ऊपर बेटा cos theta plus i sine theta, cos theta plus i sine theta common ले लेंगे, cos theta plus i sine theta, ठीक है, done. Two cos theta plus two, two cos theta plus two, two cos theta plus two, एक काम करते हैं यहां से टू और यहां से टू कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, टू कॉमन ले लेते हैं सर, क्या टू कॉमन ले लेते हैं, तो यहां से टू और यहां से टू हटेगा तो ये कॉस थीटा टू हटेगा तो वन बचेगा, है ना, तो ये टू यहां आ जाएगा बेटा, यहां आ जाएगा, ये टू अपना यहां आ जाएगा, इधर आ जाएगा, और ये क्या बचेगा, टू यहां से गायब हो जाएगा और यहां से वन आ जाएगा, तो कॉस थीटा प्लस वन बचेगा, क्या बचेगा, कॉस थीटा प्लस वन, ठीक है, cos theta plus one bracket close. नीचे क्या बचा सर, नीचे अपना बचा two sine theta, two sine theta bracket sine theta minus i cos theta. अब देखो यहां अपने दस मिनट लग गए और दस मिनट में अपन ने क्या करा, टू से टू कट कर दिया, इसके अलावा कुछ भी नहीं आया, कुछ भी नहीं कट रहा है। देखो कि भैया ये दोनों सेम आ रहे हो तो कट जाएं ये दोनों, या ये दोनों सेम आ रहे हैं, कुछ भी कट नहीं हो रहा। अब क्या करें सर, सर यहां आके बच्चे फंस जाते हैं और वो कहते हैं कि सर अब क्या किया जाए, ठीक है। अब यहां पर देखो और दिमाग चलेगा और टाइम वेस्ट करेंगे बच्चे, क्या देखो अब वो कहेंगे कि sir sine theta minus i cos theta आ गया ना, हम इसका ऑपोजिट मल्टीप्लाई कर देंगे, sine theta plus i cos theta, कर सकते हो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, यहां भी करोगे यहां भी करोगे, बहुत लेंथी चला जाएगा यार, गलती पता कहां हुई है? गलती हुई है यहां। जब मैं यहां पर सेट बना रहा था, मैंने तुमको बताया था ना, one plus cos theta plus i sine theta multiply कर रहा था। यहां पर अपन से एक मिस्टेक, मिस्टेक नहीं कहेंगे, देखो गलत तो ये भी नहीं है, लेकिन बहुत लेंदी जाएगा ये, अभी खत्म नहीं हुआ, ये वन थर्ड भी नहीं हुआ अभी, ये समझ लो। लेकिन अगर हमने थोड़ा दिमाग चलाया होता, अगर हमने यहां थोड़ा सा सोचा होता कि हमें यहां पर सेट, इसका सेट नहीं बनाना है, हमें यहां पर x माइनस वाई, ये जो हमने सेट बनाया है ये गलत सेट बनाया, ताकि हम इसका x प्लस वाई का मल्टीप्लाई करते हैं, ये सेट गलत बनाता। तो अब हमें हमारी ये गलती जो है, गलत स्टेप जो है एक तरह से हमने जो ले लिया था, इसको सुधारना है और हमें इस गलती से सीखना है। मेरे प्यारे बच्चों, ये गलती हर बच्चा करेगा। अब ये गलती सुधारे कैसे, एक बात ध्यान रखना हमेशा, मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं तुमको, क्या ऐसे ही ब्रैकेट मत लगा देना। माइनस का ए था तो माइनस का कॉस और माइनस का आई साइन, तो ये माइनस का हो जाएगा। अरे रेज हो जा, ठीक है, ये माइनस का हो जाएगा, ठीक है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से सुनना, क्या सर, ए देखो जैसे नीचे अपन ने बना दिया x माइनस वाई, तो हमेशा याद रखना या तो इसमें आई वाला आना चाहिए, सिर्फ आई, सिर्फ आई वाला पार्ट, या फिर इसमें आई वाला आना चाहिए। मतलब आई वाला, आई साइन थीटा ये है आई, इसके अलावा आई नीचे कहीं नहीं है, तो y बन जाएगा आई साइन थीटा, बस बाकी पूरा ये x बनेगा बेटा, बाकी ये पूरा x बनेगा। बस ये समझना है तुमको कि जो जो आई वाला हम मिटाना चाहते हैं, आई वाला जो हम भगाना चाहते हैं, आई वाला, देखो हमारा मेन खेल है नीचे डिनोमिनेटर से आई को हटाना, तो वो तभी हटेगा मेरे प्यारे जब आई जिस चीज में आ रहा है उसको पूरे को या तो तुम एक्स मान लो या वाई मान लो, बस उसी को, उसके साथ कुछ नहीं। अभी अपन ने किसको मान लिया था, इसको वाई मान लिया था, cos theta plus i sine theta, इसको वाई मान लिया था, गलती वही थी। तो यहां हमें गलती अपनी सुधारनी है। अब हम क्या लिखेंगे यहां बेटा, one plus cos theta plus i sine theta upon one minus cos theta को ऐसे ही लिखो, वन माइनस कॉस थीटा, और इसको ब्रैकेट में लगा लो, जी हां इसको ब्रैकेट में लगा लो, और माइनस लिखकर आई साइन थीटा इसको ब्रैकेट में लगा लो बेटा। अब आपको समझ में आना चाहिए कि ये एक्स है माइनस ये वाई है, समझ गए। तो हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे सर, हम मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, ध्यान से सुनो, इसको ब्रैकेट में मैंने पैक कर दिया, ठीक है सर, इसको भी पैक कर दिया, ठीक है सर, सुनते जाना बेटा, जी सर। हम मल्टीप्लाई करेंगे वन माइनस कॉस यानी एक्स प्लस वाई, <clears throat> जी हां, हम मल्टीप्लाई करेंगे वन माइनस कॉस थीटा, ठीक है, वन माइनस कॉस थीटा, ये हो गया एक्स, और फिर माइनस की जगह हमें बस यहां प्लस लगाना है, प्लस आई साइन थीटा।
ये मल्टीप्लाई करना है हमें, समझे? ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, समझना आपका बहुत जरूरी है। और यही बेटा ऊपर मल्टीप्लाई करना है, ऊपर तो बिल्कुल आजादी में लगा दो, आजादी में मतलब one minus cos theta plus i sine theta, कोई ब्रैकेट ब्रैकेट मत डालो, ठीक है सर, ठीक है, डन। अब ऊपर का मल्टीप्लीकेशन देखते हैं प्रॉपरली, कायदे से, तमीज से। वन का मल्टीप्लाई इन तीनों में होगा, तो one into one one, one into minus cos minus cos theta, ठीक है, वन इंटू this plus का आई साइन थीटा, प्लस का आई साइन थीटा, तो वन का मल्टीप्लाई हमने तीनों में कर दिया। कॉस का प्लस कॉस का मल्टीप्लाई तीनों में होगा, plus cos into one plus का cos theta, plus cos into this minus का cos square theta, plus cos into this plus का i sine theta cos theta, ठीक है, डन। यस सर, अभी इसकी बारी और है। I sine theta into one plus का आई साइन थीटा प्लस का आई साइन थीटा, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। I sine theta into cos तो माइनस का i sine theta cos theta, minus का i sine theta cos theta, i sine theta into i sine theta plus का, ये प्लस और माइनस माइनस का आएगा, ये प्लस का आएगा, ठीक है, प्लस का i square sine square theta, plus का i square sine square theta upon नीचे क्या बनेगा? नीचे तो एज यूजुअल अपना x square minus y square ही बनता है, है ना, डन सर। तो ये नीचे अपॉन में x square minus y square बनेगा। देखो ये पूरा एक्स है, मैं फिर बोलना चाहता हूं ये पूरा एक्स है, x square minus y square, ठीक है। तो नीचे क्या बनेगा बेटा? नीचे बनेगा वन माइनस कॉस थीटा, ये एक्स है तो x square minus y square, i sine theta is y, ठीक है, इसका स्क्वायर। अब यहां देखना आई गायब हो जाएगा पूरी तरह से। इतनी बात क्लियर है? सर ऊपर कुछ कट पिट रहा है बेटा, कुछ तो कट रहा है ऊपर, देखो कुछ तो कट रहा है। यस देखो आ, अपना ये कट रहा है, देखो i sine theta cos theta plus का है, हाँ सर, और i sine theta cos theta, देखो ये i sine theta cos theta plus का है, i sine theta cos theta minus का है, ठीक है, इतनी बात क्लियर है? हाँ सर। इसके अलावा भी कुछ I guess cut रहा होगा, वन बन जाएगा, वन से वन कट जाएगा, देखो अभी बताता हूं कैसे कटेगा, देखना ध्यान से सुनना। वन को अपन ने वन लिखा, ठीक है, अब तुमको बताता हूं, देखो माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा, माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है सर, ये लिखा अपन ने, ठीक है, इसको मैं ग्रीन कलर से सर्किल कर देता हूं, ये लिख दिया मैंने, ठीक है। इसके साथ मैं ये लिखना चाहता हूं प्लस का i square sine square theta, क्यों बताता हूं, प्लस का i square sine square theta, इसका रीजन है, मैं बताता हूं क्यों। देखो ये आई स्क्वायर जो है ना, ये माइनस का वन है, क्या है ये माइनस का वन, ठीक है, तो ये माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस वन इंटू प्लस तो माइनस का साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। पक्की बात है? हाँ सर पक्की बात है। माइनस कॉमन ले लेंगे, क्या आएगा? Sine square theta plus cos square theta plus का आ जाएगा बेटा, पक्की बात है, हंड्रेड परसेंट पक्की बात है। माइनस का ये वाला पार्ट वन होता है तो माइनस का वन, तो बेटा इन दोनों की जगह, इसकी जगह और इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं? माइनस का वन, और माइनस का वन और प्लस का वन ऑलरेडी है तो बेटा कट जाएगा, तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसको यहीं कर सकते हैं। प्लस का वन को कौन काट रहा है इस प्लस के वन को? ये दोनों मिलके कॉस स्क्वायर थीटा और I square sine square theta मिलके। कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का है, I square sine square theta भी है, इन दोनों को मिला के हमने दोनों को सॉल्व किया तो माइनस का वन आया। क्या आया? माइनस का वन आया सर, और माइनस का वन बना रहा है, दोनों मिलके प्लस के वन को उड़ा देंगे, खत्म कर देंगे। अब बचा क्या वो लिख लेते हैं सर, ठीक है। अब बचा क्या, देखो पहले बता बचा अपना ये, अच्छा एक और चीज कट रही है, ये देखो माइनस का कॉस थीटा प्लस का कॉस थीटा ये भी गया, तो हमारे पास बचा आई साइन थीटा, ठीक है, आई साइन थीटा हमारे पास बचा बेटा आई साइन थीटा एक और, तो आई साइन थीटा और आई साइन थीटा, तो टू आई साइन थीटा बचा, दोनों प्लस के हैं, तो क्या बचा? टू आई साइन थीटा बचा, ठीक है, अपॉन नीचे सॉल्व करते हैं, बहुत तरीके से तसल्ली से सॉल्व करेंगे, ठीक है सर। वन माइनस कॉस का स्क्वायर, तो सर ये हो जाएगा ए स्क्वायर यानी वन का square one plus B square यानी cos square, A square plus B square minus two into A into B, two into one into cos यानी टू कॉस थीटा। क्लियर है? हाँ sir. Minus minus I square sine square theta. अब देखो यहां पर भी खेल है, ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला पार्ट तो वन है, आई स्क्वायर वन है, हाँ सर आई स्क्वायर तो माइनस वन है, देखो आई स्क्वायर क्या है minus one, minus one into minus तो प्लस वन, तो प्लस का साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, है ना, तो ये प्लस का साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा। लिखते हैं बेटा two I sine theta upon one plus cos square theta plus sine square theta, cos square theta plus, इसको लिखते हैं ये प्लस का साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा ये पूरा, ठीक है, प्लस का sine square theta plus sine square theta minus का टू कॉस थीटा, माइनस का टू कॉस थीटा, ठीक है। ध्यान से सुनो, ये दोनों मिला के बेटा वन मिला देंगे, वन और वन टू, हाँ यार सही बात है, तो वन एंड वन टू, एक सेकंड रुकना जरा, ठीक। तो अपन लिखते हैं बेटा, ध्यान से सुनिए, two I sine theta, two I sine theta upon, ठीक है, वन और ये वन पूरा वन, तो two minus two cos theta, two minus two cos theta, ठीक है।
Two i sine theta as it is, two i sine theta as it is, ठीक है, अपॉन बेटा यहां से टू कॉमन ले लो, क्या बचा, ब्रैकेट में बचेगा वन माइनस कॉस थीटा। अब टू से टू उड़ा दो, बस खत्म हो गया बेटा, क्वेश्चन खत्म होने वाला है, इससे ये उड़ा दिया। अब जो बचा मुझे बस वो लिखना है, and that is I sine theta, I sine theta upon one minus cos theta. And seriously बच्चों, सीरियसली इसके बाद हर बच्चा सॉल्व नहीं कर पाएगा इसके बाद, क्योंकि बस दो स्टेप बचे और क्वेश्चन खत्म। सीरियसली दो स्टेप बचे और क्वेश्चन खत्म। अब मैं चाहता हूं कि मैं पूरा का पूरा इरेज करूं, लेकिन उसके पहले बेटा आपको जल्दी से करना है इसको कॉपी, इसका स्क्रीनशॉट ले लो सो that आपको सारी चीजें मिल जाएं। Copied, taken screenshot, yes sir. अब मैं इसको उड़ाता हूं, अब मैं इसको उड़ाता हूं, ये भी हटा देता हूं, ठीक है, ये भी हटा ही देता हूं। नहीं यार इसको नहीं हटाना, एक सेकेंड, इसको उड़ा देता हूं, इतना उड़ा दूंगा, ठीक है। अरे यार बस अब ठीक है, गया, इसको ऊपर ले आओ, ठीक है। ये जो आया ना, ये हमने सॉल्व करके ले आए, ठीक है, हम सॉल्व करके लेकर आए इसको, ठीक है, मेहनत से, ठीक है। ये पूरा का पूरा सॉल्व होके ये आ गया। अब क्या करें सर, सुनो सुनो सुनो, बहुत छोटी सी चीज है और क्वेश्चन खत्म। देखो बताता हूं, देखना ध्यान से। हमने साइन टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ा है। साइन टू थीटा का क्या होता है फॉर्मूला बेटा, साइन टू थीटा का two sine theta cos theta. अगर मैं, अगर मैं यहां साइन के बाद जो एंगल लिखा उसको डिवाइड बाय टू कर दूं, तो यहां साइन के बाद जो एंगल लिखा इसको भी डिवाइड बाय टू, कॉस के पास जो लिखा वो भी डिवाइड बाय टू, सारे एंगल डिवाइड बाय टू होंगे। टू से टू कट गया, तो साइन थीटा का फॉर्मूला क्या बना बेटा, ये फॉर्मूला तो आपको मुंह जबानी याद होना चाहिए। साइन थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta by two cos theta by two, ये फॉर्मूला होगा, है ना। टू से टू कट जाएगा, साइन थीटा। इस साइन थीटा की जगह भी हमें यही लिखना है, ठीक है, इस साइन थीटा की जगह भी हमें यही लिखना है, इसकी जगह आई, ठीक है सर, आई इंटू ये हो जाएगा two sine theta by two cos theta by two into cos theta by two. Okay, समझ में आ गई बात? यस सर। साइन थीटा की जगह two sine theta by two cos theta by two upon one minus cos theta. अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा। जी सर, देखो कॉस टू थीटा के फॉर्मूले हमने पढ़े हैं, कॉस टू थीटा के हमने चार फॉर्मूले पढ़े हैं, चार नहीं मैं यहां पर आपको दो बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है। देखो एक है two cos square theta minus one, two cos square theta minus one, और एक है बेटा कॉस टू थीटा का फॉर्मूला। कॉस टू थीटा का फॉर्मूला क्या है, one minus two sine square theta.
ये दो फॉर्मूले हैं, डन, बिल्कुल डन सर। अब इन दो फॉर्मूले में हमें थोड़े से चेंजेस करने हैं, क्या देखो बताता हूं, अभी बताता हूं, don't worry. इसको पहले नीचे लाते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना। मैं चाहता हूं कि सबसे पहले इसको टू थीटा से थीटा बनाओ, तो इसको डिवाइड बाय टू करो। अगर एलएचएस में एंगल को डिवाइड बाय टू तो आरएचएस में भी एंगल को डिवाइड बाय टू, इधर भी कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल डिवाइड बाय टू करो तो यहां भी डिवाइड बाय टू हो जाएगा। क्या बना सर? ये बना cos theta, cos theta is equal to two cos square, two cos square theta by two minus one. पक्की बात है, हंड्रेड परसेंट पक्की बात है सर, ठीक है। यहां लगा दो भैया, ठीक ठीक है, इतनी बात क्लियर है। और यहां क्या बनेगा, टू से two cancel, cos theta is equal to, cos theta is equal to one minus two sine square theta by two, sine square theta by two. चलो सर ये तो क्लियर है, सुनते जाना जी सर। मुझे वन माइनस कॉस थीटा चाहिए, वन माइनस, अगर मैं इस माइनस के वन को यहां ले आऊंगा तो ये प्लस का वन बन जाएगा। ध्यान से सुनना, अगर मैं इस माइनस के वन को यहां ले आया, सपोज मैंने इसको इरेज करा यहां से, माइनस का वन हटाया, तो यहां आके क्या हो जाएगा, वन का प्लस का वन हो जाएगा और ये वन प्लस कॉस थीटा हो जाएगा। क्या ये वन प्लस कॉस थीटा है? नहीं है सर, ठीक है भैया, वन प्लस कॉस थीटा तो नहीं है, तो यार यहां से तो काम नहीं होगा। अच्छा क्या यहां से काम हो सकता है? यस सर। अगर मैं यहां वन को यहां ले आऊं तो वन माइनस का हो जाएगा, लेकिन माइनस का वन कॉस थीटा हो जाएगा, माइनस का वन प्लस कॉस थीटा हो जाएगा R H S L H S में, और वहां बचेगा माइनस का two sine square theta by two, ये बचेगा। क्या ये one minus cos theta minus one plus cos theta match कर रहा? नहीं कर रहा। लेकिन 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 यहां अपन कुछ और कर सकते हैं। क्या? यहां अपन कॉस थीटा को यहां और टू साइन स्क्वायर थीटा को यहां, माइनस का टू साइन स्क्वायर थीटा यहां आके प्लस का two sine square theta by two बन जाएगा, इक्वल टू वन, और कॉस थीटा वहां जाएगा तो माइनस का कॉस थीटा बन जाएगा। तो बेटा यही तो वैल्यू हमें चाहिए थी इसकी, वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू हमें चाहिए थी, जो आई two sine square theta by two, जो हम यहां प्यार से प्रेम पूर्वक रखेंगे two sine square theta by two, one minus cos theta की। ये लिख लेना, ठीक है, ये लिख लेना, इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लेना। इसका काम नहीं आया, ये काम नहीं आई अपनी, वो वाला पार्ट काम आ गया। वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू हमें मिल गई वहां से जो हमें चाहिए थी। अब बेटा यहां से हम कैंसिलेशन करेंगे, टू से टू कैंसिल हो गया, sine theta by two, sine square theta by two, sine theta by two बेटा एक बार है, यहां दो बार है, कैंसिल हो गया। क्या आया आंसर बेटा? आंसर आया I into cos theta by two अपॉन नीचे आया बेटा sine theta by two, sine theta by two, cos theta by two, sine theta by two, cot हो जाएगा कॉट, तो i into cot theta by two, यही हमारा आंसर है बेटा। This is our answer. One plus a upon one minus a, ये आया, जल्दी से कॉपी कर लो। अब देखो ये कितनी जल्दी सॉल्व हो गया, ये पंद्रह मिनट में हो गया होगा, बारह पंद्रह मिनट में, है ना। लेकिन वो तो भाई साहब अभी भी सॉल्व कर रहे होते तो हो नहीं पाता। तो ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है और बहुत ही अच्छा है, इसको ध्यान से अच्छे से बहुत अच्छे से सलीके से समझना, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बेटा, I am erasing this. और अब आता है हमारे सामने, आंखों के सामने क्वेश्चन नंबर सेवन। क्या है सर ये बला? बहुत आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो हमें गिवन है बेटा, यहां एक चीज गिवन है, क्या गिवन है ध्यान से सुनो। यहां हमको गिवन है, एक पार्ट गिवन है, ठीक है, बिना गिवन के तो कुछ होने वाला नहीं है। ये है बेटा one plus i, one plus i into z, ठीक है, इज इक्वल टू हमारे पास दिया गया है one minus I into z का बार, जेड के ऊपर अपन को एक छोटा सा बार लगा दिया जिसको पढ़ते हैं जेड कंजुगेट। क्या पढ़ते हैं? Z conjugate. जेड के ऊपर एक छोटा सा डैश, आप पढ़ लेना बेटा क्या पढ़ा जाता है इसको, जेड कंजुगेट या कंजुगेट ऑफ जेड, ठीक है, डन सर। चलो अब सर हमें एक्चुअली ये प्रूव करना है, we have to prove this, ठीक है भाई, कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना यार। ये मल्टीप्लाई में है, हाँ सर बच्चा, ये भी मल्टीप्लाई में है, हाँ सर। अगर मैं इसको z dash के, z बार के नीचे या z conjugate के पास लाना चाहूं तो ये मल्टीप्लाई तो डिवाइड करके आएगा, या इसको लाना चाहूं तो ये डिवाइड करके आएगा, ठीक है सर। किसी को भी ले जाओ, मतलब कुल मिला के ये मान लो बेटा a है, ये b है, ये c है, ये d है, सब मल्टीप्लाई में है। तो आपको पता है कि बेटा मल्टीप्लाई वाली चीजों को जब अपन ट्रांसपोज करते हैं, एलएचएस से आरएचएस या आरएचएस से एलएचएस ले जाते हैं, वो डिवाइड होती है। तो अगर मैं i minus one minus i को इधर लाना चाहूं तो ये वन प्लस आई के पास आके क्या करेगा, अपॉन में आएगा, क्योंकि मल्टीप्लाई में तो अपॉन में आएगा वन माइनस आई, और ये इंटू जेड है, जेड उधर ले जाऊं तो जेड कंजुगेट के अपॉन में आएगा जेड। इतनी बात क्लियर है क्या? हाँ सर। अगर इतनी बात तुम समझ गए तो खेल खत्म हो गया बेटा। इसको अपन करेंगे रैशनलाइज वाले प्रोसेस से सॉल्व। जी हाँ, तो सर हम क्या करेंगे इसको one plus i upon one minus i, ठीक है, ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है सर, इसको ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है सर। हम इसको सॉल्व करेंगे वन प्लस आई से मल्टीप्लाई करके, वन प्लस आई और ऊपर भी वन प्लस आई से मल्टीप्लाई करके, वही रहेगा, ऊपर तो वही चलेगा, z conjugate upon z, ठीक है। चलो सर ये क्या बना, ये बना one plus i one plus i यानी वन प्लस आई का whole square, one plus i का होल स्क्वायर अपॉन सर ये बना one plus i into one minus i यानी a square minus b square, तो ये बना बेटा a square minus b square, ठीक है, इज इक्वल टू दोस्त z conjugate upon z।
इतनी बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं, इसका होल स्क्वायर खोल देंगे, A square plus B square plus two into A into B upon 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 one square is one minus I square अपना माइनस वन है इज इक्वल टू बेटा z का कंजुगेट अपॉन z। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। देखो आई स्क्वायर वन होता है, हाँ सर सही बात है, तो यार ये minus one, sorry minus one होता है, not one, minus one होता है, तो हमने वन का स्क्वायर वन लिखा, ठीक है सर वन लिखा, प्लस प्लस लगाया, I square I square minus one होता, माइनस वन लगाया, और बेटा ये प्लस का two into one into I यानी प्लस का टू आई लिखा, अपॉन बेटा वन प्लस का वन तो टू हो जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा, इज इक्वल टू जेड का कंजुगेट अपॉन जेड। अब बेटा ध्यान से देखो, ये प्लस माइनस माइनस हो गया तो वन और वन तो कट जाएगा, तो ये बेसिकली हमारे पास जो चीजें आई वो है two I upon I, two I upon I, ठीक है sir, is equal to Z conjugate upon Z. इतनी बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्लियर है, पक्की बात है, श्योरिटी वाली पक्की बात है सर, हंड्रेड परसेंट श्योर है, हंड्रेड परसेंट श्योर है सर। इतना बेटा कॉपी करो, फिर अपन आगे का काम करते हैं, ठीक है। <clears throat> अरे यार एक प्रॉब्लम हो गई, यहाँ आई लिख दिया मैंने, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये आई नहीं है ये टू है, ठीक है, ये टू लिख दिया। अब देखना टू से टू अपन ने उड़ा दिया सर, टू से टू उड़ा दिया, बचा आई। अब सुनते हैं ना, देखना अभी प्रॉब्लम कहां क्रिएट होगी। देखो हमारे पास आया I is equal to Z का कंजुगेट अपॉन z, पक्का? हाँ सर पक्का। Z इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा बेटा सर मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये बेसिकली आया z का conjugate is equal to I into Z, ये आया। क्या ये हमारी प्रूविंग थी? क्या ये हमारा प्रूफ निकालना था हमें? जल्दी से देखो, क्या ये हमें निकालना था? नहीं सर ये नहीं निकालना था, हमें ये नहीं निकालना था, हमें z is equal to something निकालना था। यार ये कैसे आएगा z is equal to, अभी बताता हूं सुनो। एक काम करो, z is equal to something बनाओ, i इधर जाएगा तो z is equal to क्या आएगा बेटा, i इधर जाएगा डिवाइड करेगा, z का कंजुगेट अपॉन i नीचे आ गया, डिवाइड कर दिया, ठीक है। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब सुनो मेरी बात, z is equal to minus I, अब ये माइनस आई कैसे आएगा, मैं आपको एक शॉर्टकट बताता हूं। कभी भी आपको वन अपॉन आई दिखे ना तो आप इसकी जगह बेटा माइनस का आई लिख दिया करो। वन अपॉन आई दिख जाए तो समझ जाओ माइनस आई आएगा। कैसे देखो बताता हूं, ये जो है ना ये है बेटा z conjugate into one upon I, दिख रहा है ये z conjugate upon into one upon I लिख सकते हैं। अब ये वन अपॉन आई है सर, तो इसकी जगह मैं माइनस आई लिख सकता हूं। कैसे लिख सकता हूं अभी ये भी बताऊंगा, don't worry. तो अपन ने क्या लिखा, z is equal to z conjugate into minus का i, और बेटा इसको अच्छे से लिखेंगे तो z is equal to minus का i into z conjugate, आराम आराम से लिख रहा हूं क्योंकि बेटा नीचे क्या है ना राइटिंग गंदी आती है। ये हमारा आंसर है।
अब सर मुझे ये बताओ, आपने वन अपॉन आई की जगह माइनस आई क्यों लिखा? चलो आओ देख लेते हैं, चलो आओ देख लेते हैं। देखो अगर हमारे पास वन अपॉन आई आ जाए तो अपन क्या कर सकते हैं, अपन इसमें इंटू आई नीचे और इंटू आई ऊपर कर सकते हैं ना। यस सर, तो ये आ जाएगा ऊपर आई और नीचे आ जाएगा बेटा आई का स्क्वायर, सही बात है। अब नीचे जो आई स्क्वायर है ये माइनस वन होता है, हमें तो पता है, तो बेटा आई अपॉन आई स्क्वायर की value minus one, minus one अच्छे से सेट करेंगे तो माइनस का आई आ गया। देखो तो वन अपॉन आई कभी भी आ जाए उसकी जगह आप माइनस आई लिख सकते हो डायरेक्टली, ठीक है, ये हो गया। अच्छा सर कोई और तरीका नहीं है कि यहां इतना सब ना करना पड़े, डायरेक्ट आ जाए? है, एक और तरीका है। क्या हमने क्या करा था, वन माइनस आई को नीचे लाए थे हम, हाँ इसके नीचे। अगर हम यहां पर उल्टा खेल कर देते, उल्टा खेल मतलब अगर हम z का कंजुगेट z के नीचे लाते, यहां z को लिखा रहने देते, z से कहते तुम इधर ही ठहरो, z कंजुगेट आता डिवाइड करने तो नीचे डिवाइड आता, ठीक है, इज इक्वल टू बेटा फिर ये वाला नीचे आता, वन वन माइनस आई ऊपर रहता, क्योंकि यहां z कंजुगेट यहां आया तो ये यहीं रहेगा, वन माइनस आई अपनी जगह ठहरा रहेगा, इसके पास ये वन प्लस आई आता, वन प्लस आई आता। अगर इस पे हम कैलकुलेशन शुरू करते तो अपन को ये काम नहीं करना पड़ता, डायरेक्ट आंसर आ जाता इस पे अगर कैलकुलेशन सॉल्व करते, है ना। ये आ गया, अब इसको रैशनलाइज कर दो, इसको रैशनलाइज करके क्या मिलेगा सर, अगर हम इसको इस, इसी इस पार्ट को ही सॉल्व कर रहा हूं बस मैं, ठीक है, इसको रैशनलाइज करोगे तो ये आएगा वन माइनस आई का square upon a square minus b square, यही आएगा ना। हाँ सर, ये क्या आएगा, a square plus b square minus two into one into i, यानी टू आई माइनस का अपॉन बेटा one square plus one square minus minus का वन, तो ये टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा बेटा, ये टू आ जाएगा, है ना, तो ये टू आ गया बेटा, ये तो कैंसिल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा कैंसिल, वन और ये बेटा माइनस वन होता है, कट गया, तो हमारे पास क्या बचा, हमारे पास यहां से जो बचेगा वो बचेगा minus two i upon two, two से टू कट जाएगा, ये आया माइनस का आई। अब ये माइनस का आई किसकी इक्वल आया, इसके z अपॉन z का कंजुगेट, z का कंजुगेट यहां जाएगा, क्या हो जाएगा, z is equal to minus i into z का कंजुगेट। यही तो हमें प्रूव करना था। देखो z is equal to minus i, z का कंजुगेट, यही हमें प्रूव करना था। तो अगर ऐसे चलते तो बड़े आराम से आ जाता, और अगर हम ऐसे चले तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आंसर तब भी हमारा परफेक्ट था, ठीक है। डन सर, ये सर ये अलग है बेटा, मैं चाहता हूं कि आप एक बार अच्छे से सेपरेशन देख लो, ये अलग वाला पार्ट है, ठीक है, ये अपना अलग है, ठीक है सर, और बाकी जो लिखा हुआ है वो अलग है, ठीक है, डन सर। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट पर।
ठीक है, इसको इरेज कर रहा हूं मैं, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, इसको इरेज कर दिया। This is question number eight, next now, ठीक है सर, ये जल्दी हो जाएगा, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है, छोटू मोटू सा क्वेश्चन है। Prove that this this this, चार हमें ब्रैकेट्स दिए गए। पहले ब्रैकेट में है बेटा अपना x plus one, x plus one plus i, ठीक है। दूसरे ब्रैकेट में है x plus one, x plus one minus i, ठीक है। तीसरे ब्रैकेट में है x minus one plus i, x minus one plus i, और चौथे ब्रैकेट में है x minus one minus i, x minus one minus i. ये एल एच एस कॉपी किया, आर एच एस एक्स की पावर फोर प्लस फोर आएगा, सबर रखो आएगा, टेंशन नहीं लो, ठीक है सर। अब देखो बेटा यहां आप मेन गेम देखना, ठीक है, मेन गेम देखना। क्या सर, इन दोनों ब्रैकेट में कुछ तो सेम दिख रहा है, x plus one, x plus one, ये प्लस का आई है, ये माइनस का आई है, समझे कुछ? हाँ सर, इन दोनों ब्रैकेट में कुछ सेम दिख रहा है। क्या sir, x minus one, x minus one plus i है, माइनस आई है। अब देखो है क्या सिस्टम, क्या है, सुनना समझना, ठीक है। <clears throat> देखो x प्लस वन को हमने ऐसे ही लिखा ब्रैकेट के अंदर, और फिर लिख दिया प्लस का आई, और हमने क्या करा, एक ब्रैकेट लगा दिया बड़ा, सिर्फ लिखने का तरीका चेंज कर दिया। सेम तरीका यहां अपनाएंगे सर, x प्लस वन को हमने ऐसे ही लिख दिया, इस बार यहां पर प्लस आई था, यहां माइनस का आई आएगा, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज। तो अब ये पता कैसा दिख रहा है, अब ये ऐसा दिख रहा है, देखो a plus b, a minus b, a square minus b square, समझ में आई बात? Yes, a plus b, a minus b. तो हमें इसमें a square minus b square, बेटा ये a है, a और ये b है, यहां लिखा हमने a स्क्वायर माइनस, यहां लिखा हमने b स्क्वायर, ये दोनों ब्रैकेट मिलके ये दे दिए हैं, ठीक है सर। यहां पर ब्रैकेट लगा लेंगे बड़ा। अच्छा सेम काम जो इन दोनों के साथ करा, इन दोनों के साथ भी कर लेते हैं सर, बिल्कुल सही बात है। तो ये क्या होगा सर, ये होगा ब्रैकेट में बेटा x माइनस वन प्लस का आई, ठीक है सर, ब्रैकेट क्लोज। फिर दूसरे ब्रैकेट में होगा बेटा, ध्यान से सुनो, दूसरे ब्रैकेट में होगा x minus one minus i, ठीक है सर, और ये बंद कर दो। अब यहां पर क्या है, यहां पर भी वही सिस्टम है सर, a तो ये भी a, b तो ये भी b, a plus b, a minus b, a square minus b square बन गया, बिल्कुल बन गया सर। तो यहां पर क्या लिखेंगे अपन, यहां पर भी लिखेंगे बेटा a, this is a square minus b square, bracket में लिखेंगे सर, ब्रैकेट में लिखेंगे, खत्म। चलो सॉल्व करते हैं, अंदर ही अंदर सॉल्व करेंगे, ठीक है, डन सर। तो ये आएगा बेटा X plus one का whole square x square plus one square plus two into x into one यानी टू एक्स, ठीक है, a square plus b square plus two a b minus i square minus, और आई स्क्वायर क्या होता है माइनस का वन, तो यार यहां माइनस का वन लिख दिया तो ये प्लस का वन हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस का वन, तो यहां लिख दिया हमने प्लस का वन। क्लियर है? हाँ सर, प्लस का one, bracket close, hundred percent clear sir. इधर देखते हैं दूसरे ब्रैकेट में x माइनस वन का whole square, sir x square plus one square minus two into x into one यानी माइनस टू एक्स। अरे x square plus y square minus two x y और माइनस का वन स्क्वायर, वन स्क्वायर तो भाई आई स्क्वायर, आई स्क्वायर तो माइनस का वन होता, तो माइनस माइनस प्लस का वन बन जाएगा। यहां लिखा बेटा अपन ने प्लस का वन, ब्रैकेट क्लोज। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर। आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा। एक्स स्क्वायर, ठीक है, वन और वन, प्लस का वन प्लस का वन प्लस का टू, तो प्लस का टू और प्लस का टू एक्स, ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, डन सर। अच्छा एक्स स्क्वायर, ठीक है सर, प्लस का वन प्लस का वन प्लस का टू और ये हो गया माइनस का टू एक्स। बेटा अभी फिर से यहां पर एक कहानी बन गई, कौन सी कहानी बन गई बताता हूं। देखो इन दोनों ब्रैकेट में हमने देखा था ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम था, प्लस का आई माइनस का आई। बेटा ये भी तो गेम यहां पर भी तो सेम हो रहा है। देखो x square plus two, x square plus two plus two x minus two x. Sir यहां पर भी वही गेम हो रहा है, यहां पर भी सेम गेम हो रहा है बेटा, there is not a single difference. मतलब सर यहां पर अगर बात करें x square plus two, x square plus two दोनों ब्रैकेट में मौजूद है। हाँ सर दोनों ब्रैकेट में मौजूद है, प्लस का टू एक्स माइनस का टू एक्स। तो अगर तुम इसको ए की नजर से देखते हो और तुम इसको बी की नजर से देखते हो, इसको बी की नजर से देखते हो, ध्यान से सुनो, ये बी हो जाएगा। अगर x square plus two a है तो यहां पर भी ए होगा, अगर टू एक्स बी है तो यहां पर भी बी होगा। तो यार ये तो ए प्लस बी है और ये ए माइनस बी है, दोनों ब्रैकेट में है। तो यार ये कौन सा फॉर्मूला बना, a plus b into a minus b, a square minus b square, है ना। फॉर्मूला कौन सा बना, a square minus b square. तो ये क्या बनेगा बेटा, ये बनेगा ए, ये ए है स्क्वायर माइनस बी, ये बी है स्क्वायर। बात क्लियर है? हाँ सर, चलो सॉल्व कर देते हैं। इसका स्क्वायर क्या होगा सर, इसका स्क्वायर होगा, देखो ये हो गया अपना ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा a square plus b square, a square plus b square plus two a b plus two a into b, ठीक है, माइनस, ठीक है सर, टू एक्स का स्क्वायर, सर टू का स्क्वायर फोर एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है सर, डन। अब ये क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा अपना x की पावर फोर, प्लस टू की पावर टू यानी फोर, प्लस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स स्क्वायर और माइनस का फोर एक्स स्क्वायर। अभी बेटा अच्छे से देखो, यहाँ फोर एक्स स्क्वायर प्लस का और माइनस का कट हो गया, बचा एक्स की पावर फोर प्लस फोर, एक्स की पावर फोर प्लस फोर। बेटा यही हमें प्रूव करना था, यही हमारा आर एच एस है, राइट हैंड साइड। जल्दी से देख लो, आर एच एस एक्स की पावर फोर प्लस फोर आ गया है। सामने से हट जाता हूं, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, ठीक है। Jumping on to question number ninth now, इसको मैंने कर दिया इरेज। बहुत शानदार और मस्त क्वेश्चन है। A square minus B square का फॉर्मूला बार बार लग रहा था और कुछ नहीं है, पहचानने का काम तुम्हारा है, ठीक है। डन सर, चलो ये अपन खत्म करते हैं। आ गए बेटा नाइन्थ क्वेश्चन पे, most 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 important question. सच्ची कह रहा हूं, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार ये। क्यों है सब बताता हूं। देखो कंजुगेट और मॉड्यूलस वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको बिल्कुल हल्के में हम नहीं ले सकते। चलो सर पढ़ते हैं। Find the real values of x and y for which complex number this and this are conjugate of each other. बड़ा क्वेश्चन है बेटा, बताता हूं कैसे, सुनो। देखो पहला complex number है minus three plus i y x square, ठीक है। इसको मैंने आई को अलग करके बाकी वाई एक्स स्क्वायर को ब्रैकेट में कर दिया। ऐसा क्यों करा मैं बताऊंगा। ये दूसरा है बेटा एक्स स्क्वायर प्लस वाई, ठीक है, प्लस फोर इंटू आई को मैं आई इंटू फोर लिखता हूं ऐसे। अब ऐसे क्यों करा, क्या जरूरत आन पड़ी इसकी, मैं बताता हूं, सुनो। होता क्या है, complex number को हमें लिखना चाहिए इस फॉर्मेट में, ए प्लस आई बी, इस फॉर्मेट में हमेशा लिखना चाहिए, जिससे अपन को क्या, जिससे अपन को ए और बी की वैल्यू क्लियर नजर आए। जैसे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर बेटा जो ये वाला पार्ट है ये ए है, प्लस आई, और ये पूरा पार्ट आई के साथ जो मल्टीप्लाई में ये बी है, है ना, क्लियर पार्ट है। A plus I B, A ये है, प्लस आई इंटू बी ये बी है, क्लियर दिख रहा है, ये रियल पार्ट है, ये इमेजिनरी पार्ट है। अच्छा यहां, यहां ये वाला पूरा रियल है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई, ये पूरा का पूरा रियल है, ए वाला पार्ट है क्योंकि इसके साथ आई मल्टीप्लाई में नहीं है, plus plus I I B, B बेटा फोर है, ऐसा लिखना चाहिए, इट इज गुड. अच्छे से लिखोगे तो अच्छे से समझ में आएंगी चीजें, ठीक है। अब इन्होंने ये कहा, अपन इसमें z मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं let this is z one, ठीक है, ये पहला complex number है, and this is z two, ये दूसरा complex number है, लेट कर लिया अपन ने इसको, ठीक है, कॉमा लिख के यहां पे लिख देते हैं let z1 and z2 are these two complex numbers. अब सुनो मेरी बात जी सर, इन्होंने ये बोला कि ये इसका कंजुगेट है, ये इसका कंजुगेट है, मतलब एक दूसरे के कंजुगेट है। क्या क्या गिवन है, देखो गिवन लिखता हूं मैं, गिवन, ठीक है सर, क्या गिवन है इन्होंने दिया है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, conjugate of, conjugate कंजुगेट, ध्यान से सुनिए बेटा जी sir, conjugate of Z one, Z one का कंजुगेट जो है ना वो Z2 है। तो Z1 का कंजुगेट तो अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो ऐसे ही देखो, Z1 conjugate का मतलब है इसके ऊपर डैश, कंजुगेट ऑफ Z1 की जगह ये लिख सकते हैं इज इक्वल टू बेटा क्या दिया हुआ है Z2। ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट एक पार्ट दिया गया है जो हमारे पास आ गया। अच्छा एक और चीज दी गई है क्या, कंजुगेट ऑफ Z2 एक दूसरे के कंजुगेट है, मतलब कंजुगेट ऑफ Z2 क्या होगा, कंजुगेट ऑफ Z2 यानी दूसरा जो complex number है उसका कंजुगेट क्या होगा, वो Z1 है। तो बेटा इसको भी अपन ऐसे ही लिख सकते हैं, Z2 का कंजुगेट तो Z2 लिखो और ऊपर अपन बार लगा देंगे, तो ये क्या है बेटा, ये Z1 है। तो ये भी अपन को एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मालूम पड़ गई। क्लियर है इतनी बात? यस सर बिल्कुल क्लियर है। कोई समस्या? नो समस्या सर। इसको थोड़ा सा अपन नीचे करते हैं, ठीक है, और इसको उठा के अपन यहां लाते हैं, डन, ठीक है। चलो तो ये क्लियर हो गई बात सर, ठीक है। इसको अपन साइड में करते हैं, सुनते जाना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है सर। अब कंजुगेट निकलता कैसे है सर ये बताओ। हाँ यार कंजुगेट निकलता कैसे है ये बताने की जरूरत है, ध्यान से सुनना बस। पहले ये उठाते हैं अपन Z1 का conjugate is equal to Z2। Number one, सबसे पहले अपन उठाते हैं Z1 का conjugate is equal to Z2, ठीक है। कंजुगेट पता क्या होता है, Z1 क्या है, Z1 ये है, इसके कंजुगेट में जो i plus का है ना, बस इसको माइनस का कर दो, हो गया कंजुगेट। Z1 अगर ये है तो Z1 का कंजुगेट जो होगा वो बस यहां पर माइनस आ जाएगा, यहां प्लस का i की जगह माइनस का i आ जाएगा, एंड that's it. तो सर हम समझ गए कि, कि अगर हम यहां पर नीचे Z1 का कंजुगेट लिखेंगे तो माइनस थ्री, ठीक है, माइनस थ्री तो वैसे ही रहेगा, i y x square, i y x square भी ऐसा ही रहेगा, बस यहां पर जो i plus का था वो उल्टा हो जाएगा, यहां पर i minus का हो जाएगा, is equal to Z two. तो Z2 तो यही लिख दो पूरा का पूरा बेटा, एक्स स्क्वायर प्लस वाई, ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई लिखा बेटा, bracket close, then we have plus i into four, plus i into four, ठीक है। अब कंपेयर करना है, लेकिन कंपेयर पता कब करेंगे, सुनो मेरी बात सुनो, क्या सर ध्यान से सुनना, ये है, ध्यान से सुनो, ये भी एक complex number है, ये भी एक complex number है, ठीक है सर। दोनों complex number को इसके जैसा लिखने की कोशिश करो, ये तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, A A plus plus I I B B, ये तो सही लिखा, इसमें कमी है, क्यों है, ए ए प्लस प्लस, यहां प्लस नहीं है सर, ये प्लस बनाओ, <clears throat> पहले प्लस बनाओ, और इसको कैसे प्लस बनाते हैं बेटा, ये माइनस जो है ना इसको दे दो, इसको ट्रांसफर कर दो, माइनस खत्म। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा अपना, ध्यान से सुनिएगा, माइनस का थ्री और अब यहां प्लस आ जाएगा, प्लस आई, ठीक है सर। और ये माइनस का जो है वाई को माइनस वाई एक्स स्क्वायर, इसको माइनस दे दिया हमने। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। इज इक्वल टू, ये अपना बढ़िया है, सेटल्ड है, x square plus y bracket close plus I into four. अब यहां कंपेयर करेंगे हम, कैसे कंपेयर करेंगे बेटा, ये हो गया हमारा कैपिटल ए प्लस आई और ये हो गया कैपिटल बी, है ना, ये हो गया बेटा अपना रियल पार्ट और ये हो गया बेटा अपना इमेजिनरी पार्ट। अच्छा यहां पर बेटा ये रियल पार्ट है, ये पूरा का पूरा रियल पार्ट है, और बेटा प्लस आई इंटू बी ये बेटा बेटा अपना इमेजिनरी पार्ट है I am. Clear है? हाँ सर क्लियर है। अब जब दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल है तो हम क्या कह सकते हैं, वी कैन से दैट, ध्यान से सुनिएगा, we can say that real part is equal to real part. तो यहां से हमें सबसे पहले जो चीज समझ में आई, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहली चीज जो समझ में आई हमें वो आई x square plus y is equal to minus three, x square plus y is equal to minus three. Clear है? हाँ सर। दूसरी चीज minus y x square is equal to four, ठीक है सर। दूसरी चीज जो समझ में आई वो आई बेटा minus y x square is equal to four. ये दो चीजें आ गई। यस सर, इन दो चीजों को उठा के अपन बेटा यहां रख लेते हैं, ठीक है, यहां रख लेते हैं। क्लियर आई बात समझ में एक? ठीक है सर, बिल्कुल आ गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए सर, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब मैं चाहता हूं इसको मैं इरेज कर रहा हूं, इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो ताकि मैं इरेज कर दूं। अच्छा यहां पर ही कर लेते, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये आ गई, ठीक है। अब सुनते हैं ना जी सर, थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, थोड़ा प्रयास करते हैं। ये जो पार्ट है ना, कैसे प्रयास करते हैं, एक्स और वाई की वैल्यू यहां कैसे निकाली जा सकती है बताता हूं तुमको, सुनो। या तो यहां से वाई की वैल्यू निकाल के यहां रखो, या फिर यहां से एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल के यहां रखो, आसान है। तो मैं देखो मैं बताता हूं, जैसे मैंने x square plus y is equal to minus का थ्री आया, मैं एक्स स्क्वायर की वैल्यू अगर यहां से निकालूं तो क्या आएगी, एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहां से आएगी माइनस वाई, चल, वाई उधर चला जाएगा तो माइनस वाई माइनस थ्री, ये वैल्यू आ गई बेटा एक्स स्क्वायर की, है ना, माइनस वाई माइनस थ्री। अब नीचे जो एक्स स्क्वायर दिख रहा है ना नीचे वाली इक्वेशन में, इसमें एक्स स्क्वायर की वैल्यू ये डाल दो सर, ठीक है। देखना यहां है minus y into x square is equal to four, यहां एक्स स्क्वायर की वैल्यू ये जो आई यहां डाल देंगे minus y into x square की जगह minus y minus three is equal to four. इतनी बात क्लियर आई। एक्स स्क्वायर की जगह ये आ गया, बहुत सिंपल है, बहुत सादा सी चीज है। Minus y into minus y plus का y square, minus y into minus three plus का थ्री वाई, मल्टीप्लाई हो गया, फोर को इधर बढ़ा लो, माइनस का फोर हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो।
सॉल्व कर दो इसको, खत्म, ठीक है, इसको सॉल्व कर देते हैं। Y square plus three y minus four, y square plus three y minus four, ठीक है sir, is equal to zero. इसको बेटा फैक्टराइज कर देंगे, y की वैल्यू आ जाएगी, तो कितना बढ़िया सटीक सा बन गया, ठीक है सर। तो ये आ जाएगा फोर वन जा फोर, ठीक है, वाई स्क्वायर फोर वन जा फोर, अगर मैंने यहाँ प्लस का फोर ले लिया, प्लस का फोर वाई माइनस का वाई, हाँ आ जाएगा, सही है, मिडिल टर्म स्प्लिट प्रोसेस, तो y कॉमन आ गया, यहाँ बचा y प्लस फोर, ठीक है, माइनस y कॉमन आ गया, यहाँ आया y प्लस फोर, ठीक है sir, is equal to zero, ठीक है, माइनस वन कॉमन आएगा, माइनस वाई नहीं, माइनस वन कॉमन आएगा यहाँ, ठीक है, डन, यस सर। यहां आया बेटा y प्लस फोर कॉमन और y minus one, y plus four y plus four, यहां y माइनस वन बचा, y minus one is equal to zero. इतनी बात क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्लियर है। स्पेस नहीं था बेटा इसलिए ऊपर करने लगा, नहीं तो मैं ऊपर नहीं करता, नीचे ही करता ही। अब यहां से बेटा जब अपन y प्लस फोर को जीरो के इक्वल लेंगे तो y की वैल्यू क्या आई दोस्त, y की वैल्यू आ गई माइनस फोर, और या फिर हम ये और करके लिखेंगे y माइनस वन को जब हम इक्वल टू जीरो लेंगे बेटा तो y की वैल्यू क्या आएगी, y की वैल्यू प्लस वन आ जाएगी। तो बेटा एक आई माइनस फोर, एक आई प्लस वन, y की दो वैल्यूज आ गई। जल्दी से लिख लेंगे, y की दो वैल्यूज आ गई सर, आंसर आने वाला है बेटा, y की दो वैल्यूज आ गई, क्या आई सर, y की दो वैल्यूज आ गई, एक है अपना माइनस फोर और वन, ठीक है, x की भी वैल्यूज दो आएंगी फिर, ठीक है, x की भी दो वैल्यूज आएंगी सर, ठीक है, देखते हैं। तो अगर ध्यान से सुनिएगा, अगर इतना सॉल्व कर लिया तो x क्या है सर, देखो ना यहां पर भी तो x था, x की वैल्यू हम निकाल चुके थे, x स्क्वायर है माइनस वाई माइनस थ्री, ध्यान से सुनो, x स्क्वायर की वैल्यू है, x स्क्वायर की वैल्यू है माइनस वाई माइनस थ्री, यही है ना, हाँ सर। पहले यहां y की वैल्यू अपन, पहले यहां y की वैल्यू अपन माइनस का फोर रखते हैं, पहले अपन ये रखते हैं माइनस का फोर, ठीक है। तो क्या आएगा बेटा, ये आएगा माइनस का फोर रखेंगे फिर वन रखेंगे, तो x, x square is equal to minus, और y ऑलरेडी माइनस फोर है तो ये प्लस का फोर बन जाएगा माइनस थ्री, तो x square is equal to क्या आया बेटा वन, और x की वैल्यू क्या आई बेटा plus minus under root one, जो कि हमें प्लस माइनस वन दे देगा, मतलब प्लस वन और माइनस वन, तो दो वैल्यूज ये आ गई, ठीक है, दो वैल्यूज x की ये आ गई, plus one minus one, plus one और माइनस वन, क्लियर, हाँ सर। लेकिन अगर आपने y की वैल्यू यहां पर माइनस फोर की जगह y की वैल्यू वन रख दी तो बेटा इसका जो x का आंसर आएगा वो कॉम्प्लेक्स आएगा, जबकि हमें x और y की रियल वैल्यूज निकालनी है। ध्यान से सुनो, क्वेश्चन है बेटा x और y की रियल वैल्यूज निकालनी है। अब मैंने जैसे ये निकाल लिया, अब मैं क्या करता हूं, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा बेटा, इसको छोटा कर दूं पहले, इसको छोटा कर दिया, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड, इसको भी स्मॉल कर देता हूं, ठीक, उफ, इसको भी हटाओ यहां से, इसको यहां सेट कर दिया जाए, ठीक है, ये यहां है, ठीक है, इसको अपन ने ऊपर सेट कर दिया। क्या है ना, स्पेस की बहुत कमी पड़ती है यार, बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब यहां अगर मैं, अगर यहां मैं बेटा y की जगह, ध्यान से सुनना, x square is equal to minus y minus three, x square is equal to minus y minus three. अब y की जगह अगर मैंने जैसे माइनस का फोर लिया, अब मैं y की जगह अगर वन ले लूं, यहां y की जगह वन ले लूं, take y is equal to one, taking y is equal to one, क्योंकि y की दो वैल्यूज है, तो ये क्या आएगी बेटा, सर सॉल्व करते हैं, x square is equal to minus y, y one है सर तो वन लिखा माइनस थ्री, तो ये माइनस का फोर हो गया, x square is equal to minus का फोर, एक्स से स्क्वायर हटाएंगे तो बेटा plus minus under root minus four, और माइनस फोर अगर अंडर रूट में आ गया तो ये complex number है, एक्स की ये रियल वैल्यू नहीं है, एक्स की ये वैल्यूज रियल नहीं है, जबकि हमें एक्स की और वाई की दोनों रियल वैल्यूज निकालनी थी, तो एक्स की ये वाली वैल्यूज हम नहीं लेंगे, हम एक्स की सिर्फ ये वैल्यूज लेंगे, प्लस वन और माइनस वन। समझ में आ गई बात? Yes sir, plus one and minus one ही आएगा। अच्छा, ये अपन ने फर्स्ट से किया, इससे किया z1, मतलब इससे किया अपन ने, z1 का conjugate is equal to z2। अगर आप इससे करोगे z2 का conjugate is equal to z1, तब भी आपके आंसर्स बिल्कुल मैच करने वाले हैं, इस बात से बेफिक्र रहो आप बिल्कुल, ठीक है। चलो moving on to our next question, और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अपना क्वेश्चन नंबर क्या है बेटा, क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। लेकिन मैं टेंथ पे जाने से पहले चाहता हूं कि इसी क्वेश्चन को अपन दोबारा से इससे करें, इससे, इससे तो अपन कर चुके, अब इस Z2 का conjugate is equal to Z1 इससे और करना चाहता हूं मैं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, I am just erasing this all, इस इतना पार्ट मैं इरेज कर देता हूं, ठीक है, क्योंकि अपन ने x और y की वैल्यूज तो ऑलरेडी निकाल ली हैं, x की ये y की वे y की आई, ठीक है। देखते हैं अगर अलग वैल्यूज आएंगी तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो और भी वैल्यूज हो जाएंगी, ठीक है। चलो देखते हैं। तो सर अभी अपन को Z2 का कंजुगेट Z1 है, इससे प्रूफ करना है, तो सेकंड अपन ने लिखा बेटा, यहां सेकंड अपन ने लिखा Z2 का conjugate is equal to Z1, ठीक है। ढंग से देखना बेटा, इस बार थोड़ा सा जल्दी करूंगा because time की कमी है, ठीक है। तो Z2 का कंजुगेट बेटा, Z2 ये है, इसका अगर कंजुगेट निकालोगे तो बस ये ये पलट जाएगा, इसका अपोजिट हो जाएगा, प्लस का आई माइनस का आई हो जाएगा, ठीक है सर। तो इसकी जगह अपन ने क्या लिखा, इसकी जगह अपन ने यही लिख दिया x square plus y, x square प्लस वाई, <clears throat> बस यहाँ प्लस की जगह माइनस हो जाएगा, माइनस का आई इंटू फोर, ठीक है, डन सर। ये अपना पूरा ब्रैकेट में है, इसको ब्रैकेट में ले लेते हैं क्योंकि ये ए बन जाएगा, ठीक है, तो इसको ब्रैकेट में ले लिया, is equal to Z one, Z one ये है बेटा अपना माइनस का three plus bracket sorry I I और फिर ब्रैकेट में हो जाएगा अपना y x square, y x square, done sir, ठीक है। ध्यान से देखना बेटा, अब यहां पर इन दोनों को ए प्लस आई बी के जैसा लिखो, ये तो देखो ए है, प्लस नहीं आ रहा यार, इसको प्लस बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे प्लस, ये माइनस इसको दे देंगे, है ना, ये माइनस इसको दे देंगे तो प्लस आई बी बन जाएगा, और ये ऑलरेडी देखो ये ए है प्लस आई बी, ये सही है बिल्कुल। तो सर यहाँ क्या करना है, यहाँ अपन को करना है एक्स स्क्वायर प्लस वाई, ये ए हो जाएगा, है ना, ये रियल पार्ट हो जाएगा, ए प्लस ये प्लस बन जाएगा कब, जब ये माइनस फोर को दे दिया जाएगा, आई इंटू माइनस का फोर, ठीक है, A plus I B is equal to minus three plus I into B मतलब वाई एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से कंपेयर करेंगे सर, कंपेयर मतलब ये देखो ए है, यहां ये क्या है बेटा, ये रियल वाला पार्ट है यहां, ठीक है, प्लस आई, और ये क्या है बेटा यहां पर इमेजिनरी वाला पार्ट है I am, clear. हाँ सर, ये क्या है दोस्त, ये रियल वाला पार्ट है दूसरा complex number का, ये क्या है दोस्त, ये आई के साथ ये इमेजिनरी वाला पार्ट है। एक बात ध्यान रखना लेकिन क्या सर कि ये वाला बीच में प्लस आना चाहिए, प्लस जरूरी है आना, ठीक है सर। तो हमें एक बात समझ में आ गई सर कि real is equal to real, यानी x square plus y is equal to बेटा अपना माइनस का थ्री आएगा, ठीक है, ये हो गया पॉइंट नंबर वन। और पॉइंट नंबर टू हमें जो समझ में आया वो आया imaginary is equal to imaginary, यानी कि अपना y x square is equal to minus का फोर, ठीक है। अब इनकी मदद से भैया फिर से वही काम करो यार, एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी यहां से, एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल लो या वाई की वैल्यू निकाल लो, जो निकालना तुम्हें, या तो यहां से वाई की वैल्यू निकाल के यहां रख दो या यहां से एक्स स्क्वायर की वैल्यू, तुम्हें जो करना है, जो जैसा करना है। जैसे यहां पर मैं एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालता हूं तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आएगी minus three minus y, y उधर क्या माइनस वाई। अब ये जो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आई ये मैं उठा के बेटा यहां रख दूंगा, तो ये आ जाएगा y इंटू एक्स स्क्वायर की जगह माइनस वाई माइनस थ्री या माइनस थ्री माइनस वाई जैसा भी आपको लगे, is equal to minus four. Y into y minus का y square, y into three minus का three y is equal to minus का फोर। इन सबको वहां ले जाओ तो zero is equal to plus का वाई स्क्वायर प्लस का थ्री वाई और माइनस का फोर, ठीक है, ये दोनों उधर चले गए। अब बेटा इसको सॉल्व करोगे तो मैं अगर याद हो तो प्रीवियस जैसा हमने करा था बिल्कुल वही बन गया, ये बिल्कुल वही Quadratic इक्वेशन आ गई, डिट्टो सेम टू सेम, बिल्कुल वही आ गई। ये बेटा फोर वाई माइनस वाई में टूट जाएगा, वाई स्क्वायर प्लस, बिल्कुल वही आ गई सेम टू सेम, कुछ भी अलग नहीं है। Y square plus three y को मैंने लिखा फोर वाई माइनस वाई, है ना, थ्री वाई को लिख दिया और फिर माइनस का फोर है, माइनस का फोर लिख दिया is equal to zero. Y common लिया तो ये आया वाई प्लस फोर और बेटा यहां इन दोनों से माइनस का वन कॉमन लिया तो ये भी आया y plus four is equal to zero. Y plus four, y plus four बेटा अगेन कॉमन, यहां से क्या बचा बेटे मेरे दोस्त, यहां से बचा y, यहां से बचा माइनस वन, तो y और minus one is equal to zero. जैसे ही हमने इन दोनों ब्रैकेट्स को अलग अलग सॉल्व किया, y plus four को जीरो के इक्वल लिया तो y क्या आया बेटा, y आ गया हमारा माइनस का फोर। जब हमने y minus one को इक्वल टू जीरो लेकर सॉल्व किया, y minus one is equal to zero, तो y की वैल्यू यहां माइनस वन वहां गया बेटा, प्लस का वन आ गया बेटा, ये दोनों वैल्यूज आ गई y की जो ऑलरेडी हमारी आ रही थी minus four and one, minus four and one. आगे अगर सॉल्व करोगे x के लिए तो x की यही वैल्यूज आएंगी, रियल वैल्यूज लेनी है, x की दो बार वैल्यूज आएंगी, एक तो ये आएगी प्लस वन माइनस वन और एक और आएगी plus minus under root minus four, जो एक complex number है तो उनको नहीं लेना है क्योंकि क्वेश्चन है find the real values of x and y. ये क्वेश्चन अब यहां समाप्त हो गया, इसको इरेज करते हैं। This is our next and the last question of this session. Find the complex number z for which z का कंजुगेट, z का modulus sorry is equal to z plus one plus two i. ओ भाई वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब सुनो मेरी बात, find the complex number z। हमें z complex number ढूंढना है, तो एक काम करते हैं, जो complex number हमें ढूंढना है z, उसको हम लेट कर लेते हैं। Let z is equal to a plus i b ले लें, हाँ sir a plus i b, ये हमने ले लिया सर, है ना, हमने ये ले लिया। अब हमें पता पता क्या करना है, हमें पता करना है a और b की वैल्यू, बस खत्म। हमें a और b की वैल्यू पता करनी है। अगर a और b की वैल्यू आ गई तो खेल खत्म हो जाएगा बेटा, समझ रहे हो ना? हाँ सर, अगर a और b की वैल्यू आ गई तो गेम ओवर। चलो देखते हैं सर, रखो भाई यहां, यहां रखो। तो सर यहां रखी z की वैल्यू अपन ने a plus आई बी, ठीक है, इसका मॉड्यूलस इज इक्वल टू, यहां भी रखी सर हमने a plus i b plus one plus two i. अब आरएचएस में अगर तुम ध्यान से देख सकते हो तो बेटा आई वाले दो पार्टिकल्स हैं, आई वाले दो हैं, एक तो आई इंटू बी और एक टू इंटू आई। <coughs> इतनी बात क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर, सुनते हैं ना? जी सर। तो हमें क्या करना है, इसको मर्ज करना है। जो ए और वन है वो तो भैया रियल वाला पार्ट है, ए प्लस वन को एक साथ लिख दो, ठीक है सर। आई बी और टू आई को एक साथ लिख दो, तो सर यहां लिखते हैं अपन प्लस का आई बी प्लस का आई टू, आई टू या टू आई, और इन दोनों से अब आई कॉमन ले लेंगे, तो बेटा ये तो अपना ए प्लस वन ही रहेगा जो रियल वाला पार्ट है, प्लस यहां आई कॉमन आ गया तो ब्रैकेट में आया बी और प्लस का टू, ठीक है, ये इन दोनों से कॉमन आ गया, और अपना ये चल ही रहा है sir modulus a plus i b. Clear है? हाँ सर। अच्छा मॉड्यूलस कैसे निकलता? मॉड्यूलस भैया ए प्लस आई बी का मॉड्यूलस है तो अंडर रूट में a square plus b square, तो इस पूरे की जगह हम अंडर रूट में क्या लिख सकते हैं sir, a square plus b square. पक्की बात है? हाँ सर पक्की बात है। इज इक्वल टू बेटा ए प्लस वन, ठीक है, plus I bracket b plus two. कोई समस्या कोई दिक्कत? नो समस्या नो दिक्कत सर, समझते जाना जी सर।
बच्चों अगर हमने इसका दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया, अगर हमने इसका दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया मजा आ जाएगा सीरियसली। और अगर नहीं भी करना है स्क्वायर तो भी मजा आ जाएगा। बोलो कैसे, बताता हूं, सुनो देखो बात समझोगे तो समझ में आएगी। ये बेटा पूरा का पूरा, ये जो पूरा का पूरा है ना A square B square under root में, ये क्या है? ये कॉम्प्लेक्स नहीं है, ये रियल है। आई है ही नहीं है इसमें, इसमें आई है क्या? नहीं है सर। बेटर होगा कि हम दोनों तरफ स्क्वायर कर दें। चलो करके देखते हैं, अगर स्क्वायर से काम हो गया तो हो जाएगा, नहीं तो बिना स्क्वायर के भी काम अपन कर लेंगे, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, अपन दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देते हैं सर। चलो तो अपन ने लिखा बेटा squaring both sides, squaring both sides. यार अगर अपन ने स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दी तो मामला बिगड़ जाएगा, A square plus B square, हाँ यार मामला बिगड़ जाएगा बच्चों, मामला बिगड़ जाएगा। हम क्या करेंगे, हम इसी को अच्छे से लिखेंगे, हम इसको लिख सकते हैं बेटा, ध्यान से सुनो, अंडर रूट मामला बिगड़ जाएगा अगर स्क्वायरिंग कर दी, लंबा चौड़ा मामला खिंच जाएगा। A square plus B square बेटा ये पूरा का पूरा हमने ऐसे ही लिखा, आई नहीं है तो हमने क्या करा, इसमें प्लस का आई इंटू जीरो लिख दिया है ना, ये रेड कलर से लिख देते हैं, ज्यादा अच्छा लगेगा देखने में। यहां आई है ही नहीं है एलएचएस में, तो हमने क्या करा, प्लस का जीरो आई इंटू जीरो लिख दिया, आई इंटू जीरो, क्योंकि आई इंटू जीरो तो जीरो होता है, वो लिख सकते हैं, ठीक है sir. Next is equal to A plus one plus A plus one, ये ब्रैकेट में लिखो क्योंकि रियल पार्ट है, plus I into B plus two, I into B plus two. अब करना क्या है, ध्यान से सुनना, बस खेल हो गया खत्म। कैसे हो गया, हमने क्या करा, एलएचएस को भी एक complex number के जैसा बना के लिख दिया। देखो ए प्लस आई बी, ये होता ना complex number, A plus I into B, है ना, ये होता ना, हाँ सर सही बात है। तो ये हो गया ए प्लस आई बी, ये हो गया ए प्लस आई बी। तो हमें समझ में आ गया सर, खेल हो गया, हमें समझ में आ गया कि यहां खेल हो गया, गेम हो गया। क्यों, ये पूरा का पूरा पार्ट क्या है सर, यहां रियल है। क्या पार्ट है बेटा, real of image, real of complex number, plus I into B, ये जो पार्ट है सर ये क्या है, ये है हमारा इमेजिनरी पार्ट एलएचएस का, इमेजिनरी पार्ट एलएचएस का। अब आरएचएस पे आते हैं, ये जो पार्ट है बेटा ये पूरा, ये क्या है, ये रियल पार्ट है। क्या है, आरएचएस का real part, plus I into B, ये पूरा जो पार्ट है सर ये हमारा इमेजिनरी पार्ट है। क्या है, इमेजिनरी पार्ट। इतनी बात क्लियरली समझ में आई। A plus I B, A plus I B. तो अब क्या करते हैं, जब दो complex number आपस में इक्वल होते हैं, देखो इक्वल है ना, एक complex number दूसरा complex number, तो उनका रियल रियल पार्ट इक्वल हो जाता है। तो हमें this equal this, real part this equal this मिल गया। तो सर हमें क्या मिला, सबसे पहले हमें मिला under root A square plus B square is equal to a plus one. और दूसरी चीज जो हमें मिली वो इमेजिनरी इक्वल इमेजिनरी, यानी zero is equal to this b plus two. तो हमने लिख दिया sir zero is equal to b plus two. तो यहां से बेटा b की वैल्यू आ गई माइनस टू, यहां से b की वैल्यू आ गई माइनस का टू। तो एक तो काम हो गया सर हमारा, है ना, b की वैल्यू माइनस टू आ गई। तो यहां लिख दिया अपन ने इज इक्वल टू ए की जगह छोड़ दो plus I into b, b की जगह हमने माइनस टू लिख दिया, है ना। बस यहां ए और बचा, ये ए और आ जाए यहां, है ना, क्वेश्चन मार्क ए और आ गया तो बस खेल खत्म। A plus I B, B आ गया माइनस टू, तो ए और पता करते हैं सर। चलो देखते हैं ए कैसे आएगा। सिंपल है, ए आ जाएगा बेटा यहां से। कैसे आएगा, इसका अपन ने होल स्क्वायर कर देना है। अब होल स्क्वायर कर देना है, स्क्वायरिंग बोथ साइड करो तो अपन स्क्वायरिंग करेंगे तो इसका रूट टूट जाएगा, ये हो जाएगा a square plus b square. इसका स्क्वायर करेंगे तो भी आएगा ए प्लस वन का स्क्वायर। चलो खोलते हैं sir, a square plus b square is equal to ये आएगा बेटा a square plus one square plus two into a into one यानी टू ए। अब बेटा देखो ना, b की ऑलरेडी वैल्यू अपन निकाल चुके हैं माइनस टू, यहां रखो माइनस टू का स्क्वायर फोर, तो ये क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा a square plus minus two का square four is equal to a square plus one plus two a. और एक काम देखो बेटा, यहां कट रहा है, यहां प्लस का टू ए एल एच एस में, प्लस का टू ए आर एच एस में कट गया, वन इधर आएगा बेटा माइनस हो जाएगा four minus one is equal to two a, three two a is equal to three, a आ गया बेटा थ्री बाई टू, ए कितना आ गया दोस्त थ्री बाई टू, तो ये ए आ गया थ्री बाई टू, बी आ गया टू, तो ये आ गया थ्री बाई टू, ये अपना आंसर है। This is the complex number जिसको हम बड़ी मुश्किल से ढूंढ रहे थे, है ना। तो यहां आंसर क्या आ गया बेटा कि ए आया सर हमारा थ्री बाई टू, ठीक है, और बी आया सर हमारा माइनस का कितना है, माइनस का टू, जिसकी बदौलत हम कह सकते हैं therefore a plus I B जो हमें ढूंढना था, जो कॉम्प्लेक्स नंबर z ढूंढना था, ये क्या आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा three by two plus I into B की जगह माइनस टू। अगर ऐसा नहीं लिखना है तो ऐसा भी लिख सकते हो, three by two minus two I, ये भी लिख सकते हो कि सर z ये है, ठीक है, दिस इज द आंसर। लो भाई डन। तो हमारा टेंथ क्वेश्चन फाइनली कंप्लीट हो गया है and we are done with two parts. हमने दस क्वेश्चंस अच्छे से डिटेल में सॉल्व कर लिए हैं सर। अब बेटा इसको करता हूं मैं इरेज और जल्दी से करते हैं अपन सेशन कंप्लीट सो that आपके लिए नेक्स्ट सेशन में शूट कर पाऊं, that is question number eleven से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। Magnet brains ऐसे ही आपको प्रोवाइड कराएगा hundred percent free of cost high quality educational videos, जिनकी मदद से हमारे के ट्वेल्व के स्टूडेंट्स जो CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं वो हर सब्जेक्ट की बेस्ट नॉलेज गेन कर सकते हैं विदाउट पेइंग एनी पैसा, एनी रुपी। आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करनी है, बस आप अपना वक्त निकाल के एक अच्छे कामों में लगाइए, that is हमारे साथ पढ़ के हमारी वीडियोस को देखकर। इसी के साथ हिंदी मीडियम वाले बच्चे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहां पर अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, क्योंकि Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व हिंदी मीडियम से रिलेटेड जो बोर्ड्स हैं, CBSE बोर्ड भी इंग्लिश मीडियम है, है ना, इंग्लिश और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम है, तो CBSE board Hindi medium, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, ये पूरे पांच छह जो बोर्ड्स के हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं सिक्स टू ट्वेल्व वाले, वो पढ़ सकते हैं हमारे हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर। और अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है तो वो भी मैं प्रोवाइड करा देता हूं भाई। उसके लिए आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन को चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट है बेटा www.magnetbrains.com। इसी के साथ जो एप्लीकेशन है वो आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो और बढ़िया तरीके से अपने लिए सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास के इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के ऑल सब्जेक्ट्स के डिटेल्ड नोट्स, एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.